हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम इस तरीके के Quadratic Equation के रूट्स निकालना सीखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो ये जो क्वेश्चन है DSSSB में 2018 के एग्जाम में पूछा गया था, टीजीटी एग्जाम में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर बोला है कि ये जो Quadratic Equation दे रखी है x square minus two iota x plus three equal to zero, इसके रूट्स क्या होंगे। ठीक है, तो हमें यहाँ पर जो इक्वेशन दे रखी है वो है x square minus two iota x plus three is equal to zero. ठीक है, अगर मैं इसको standard equation a x square plus b x plus c equal to zero इससे कंपेयर करूं तो मेरे पास जो ए है वो हो जाएगा वन, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट यहाँ पर कुछ नहीं है तो वन होगा। बी जो है एक्स का कॉफिशिएंट यहाँ पर है माइनस टू आयोटा और सी जो है कांस्टेंट टर्म वो प्लस का थ्री है। तो ए बी सी हमें पता लग गया। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, क्वाड्रेटिक फॉर्मूले की हेल्प से हम इसके रूट्स फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, डी निकाल लेते हैं, डिस्क्रिमिनेंट जिसको हम बोलते हैं b square minus four a c. ठीक है, इससे हमारा जो क्वाड्रेटिक फार्मूला है उसमें वैल्यू पुट करने में आसानी रहेगी। तो यहाँ पर अगर मैं वैल्यू पुट करूँ बी की वैल्यू, तो माइनस टू आयोटा है तो इसका स्क्वायर माइनस फोर ए हमारा क्या है वन है और सी थ्री है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा माइनस टू का स्क्वायर किया तो four iota square minus twelve. अब आयोटा स्क्वायर जो है, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए कि आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन। तो यहाँ माइनस वन वैल्यू पुट करूँगा तो मेरे पास आएगी माइनस फोर माइनस ट्वेल्व। तो हमारे पास जो d है, डिस्क्रिमिनेंट जो है वो आ जाएगा माइनस का सिक्सटीन। ठीक है, ये हमारा b square minus four a c की वैल्यू हो गई है। अब जो क्वाड्रेटिक फार्मूला है वो अप्लाई कर देते हैं। तो जो क्वाड्रेटिक फार्मूला होता है वो होता है x is equals to minus b plus minus under root, यहाँ पर आता है b square minus four a c divided by two a. यहाँ पर b square minus four a c की वैल्यू हम यहाँ निकाल चुके हैं, जिसको हमने डी से रिप्रेजेंट करा है माइनस सिक्सटीन। ठीक है, तो यहाँ पर हम वैल्यू रख देते हैं, x is equal to हो जाएगा माइनस बी की वैल्यू माइनस टू आयोटा है तो माइनस टू आयोटा यहाँ रख देंगे, प्लस माइनस रूट में d जो हमने निकाला है b square minus four a c हमारा d है, तो ये आ गया माइनस का सिक्सटीन। ठीक है, divided by two into a हमारा है वन। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा टू आयोटा प्लस माइनस, अब सिक्सटीन जो है हमारा फोर का होता है, माइनस का है तो फोर आयोटा आ जाएगा।
divided by two. तो हमारे पास ये वैल्यू आ गई है। अब यहाँ पर बीच में जो है प्लस भी है और माइनस भी है, तो यहाँ पर दोनों को अलग अलग कर लेते हैं। तो एक बार हम प्लस ले लेते हैं, तो two iota plus four iota divided by two, तो ये सिक्स बाई टू हो जाएगा, मतलब कि एक्स आ जाएगा हमारा थ्री आयोटा। ठीक है, दूसरे में हम माइनस ले लेते हैं, तो two iota minus four iota divided by two, तो एक्स आ जाएगा हमारा माइनस आयोटा। तो इसके रूट्स क्या हो गए हैं, थ्री आयोटा और माइनस आयोटा। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है।